जय महाकाली, जय माँ विंध्यवासिनी। आज मैं आपको बताऊंगी फ्रेंड्स कि इतर मैंने जैसे कि पहली वीडियो में दिखाए हैं और पहले मैंने कौन सा इतर किया था यूज़ मदमस्त का, तो आज मैं दूसरा शाही गुलाब इतर और पीली कौड़ी जैसे कि आप देख रहे हैं। अगर आपको किसी से प्यार है और आपको आपका प्यार नहीं मिल रहा, या आप किसी जैसे कि आपका कोई रिश्ता ख़राब हो रहा हो, आपकी जैसे सास आपसे रुष्ट हो और आपकी सास आप आपसे नहीं बन पा रही, आपके सास का रिश्ता या किसी का रिश्ता नहीं बन पा रहा, या आपकी लव लाइफ ठीक नहीं चल रही, या आपके हस्बैंड के साथ आपकी बन नहीं रही, या कोई भी रिश्ता आपका ख़राब हो रहा हो, तो आपने पीली कौड़ी और इत्र और अगरबत्ती की राख से आप कैसे वशीकरण करेंगे, आप उनसे अपने रिश्ते को ठीक कर सकते हैं, आप उन्हें अपने बस में कर सकते हैं, अपने रिश्ते को सुधार सकते हैं, पर आपका विचार सही होना चाहिए फ्रेंड्स। तो हम शुरू करते हैं। ये मैंने यहाँ पे पीली कौड़ियाँ ले ली हैं और जैसे कि आप देख रही हैं कि इतर मेरे पास रखे हुए हैं काफ़ी सारे, तो इसमें से मैं इतर लूँगी शाही गुलाब का, जो कि हमारी पीली कौड़ी में, और ये अगरबत्ती की राख है। आपने अगरबत्ती जला के उसकी राख को इकट्ठा कर लेना है और इसके अंदर हम शाही गुलाब का अपना इतर डालेंगे। इतर डाल के इस राख और इतर को मिलाएंगे। दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मैं आपको मिक्स करके दिखाती हूँ। ये हमारी राख और इतर मिक्स हो गया है। तो हमने क्या करना है फ्रेंड्स, जो भी व्यक्ति है जिसे भी हमें अपने बस में करना है, जिसका वशीकरण हमने करना है, तो आपने क्या करना है, पीली कौड़ी के ऊपर उसका नाम लिख देना है। यहाँ पे मैं आपको नाम लिख के दिखाऊंगी। पांच पीली कौड़ी लेनी है, या सात ले सकते हैं, या नौ या ग्यारह। तो यहाँ पे मैं पांच पीली कौड़ी मैं ले रही हूँ और इस पे मैं नाम लिख रही हूँ। मैंने लिखा अंश, लेकिन आप कुछ भी नाम लिख सकते हैं जो आप जिस जिस व्यक्ति का आपने करना है आपने उसका नाम लिखना है। तो आपने इन दोनों चीज़ों को मिक्स करके और ऐसे ही लिख लेना है जैसे मैं लिख रही हूँ यहाँ पे। तो मैं आपको लिख के दिखा रही हूँ।
और यहाँ पे मैंने अंश नाम लिख लिया और ऐसी हर एक कौड़ी को मैं ले लेके और सभी पे मैं नाम लिख लूँगी। और ये वशीकरण बिल्कुल हंड्रेड परसेंट बिल्कुल ठीक है फ्रेंड्स, जो काम करेगा और आपकी सारी चीज़ें पूरी होंगी जो आप जिनका करना चाहते हैं वशीकरण, चाहे अपनी प्यार को पाने के लिए या अपने हस्बैंड को या तो अपनी सासू माँ को सही करने के लिए, लेकिन आपके विचार ठीक हों जैसे कि मैंने पहले कहा, तो आप ऐसा कर सकते हैं। ये मैंने अंश यहाँ पे लिख दिया। ऐसे ही मैं पांच कौड़ियों पे लिख लूँगी और पांच कौड़ियों को लिख के और एक डब्बी लेनी है। डब्बी के अंदर मैं इसमें दिखाऊंगी आपको सारे पे लिख के कि डब्बी के अंदर हमने डाल लेनी है कौड़ियों को और बहते हुए जल में हमने प्रवाह कर देना है। और जब तक ये डब्बियाँ डब्बी के अंदर बंद रहेगी वो इंसान आपके बस में रहेगा, आपका वशीकरण बिल्कुल ठीक रहेगा। आपने ऐसा ही करना है। और जब आप बहते हुए पानी में इसको डब्बी को छोड़ने लगे तो आपने मंत्र बोलना है, ओम हे ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै नमः, ओम हे ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै नमः। आपने ग्यारह बार का वन मंत्र करना है, करके आपने उस डब्बी को बहते हुए पानी में छोड़ देना है। आपका वशीकरण बिल्कुल उस व्यक्ति के ऊपर सही होगा। अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगे फ्रेंड्स तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करना और स्क्रीन पे नंबर दिए हुए पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको पीली कौड़ी ना मिले, वैसे तो इजी तरीके से मार्केट में मिल जाती है, और अगर आपको इत्र ना मिले तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, मेरे पास से आपको सारा सामान उपलब्ध मिलेगा। और अगर आप जहाँ कहीं पे भी ऐसी जगह पे रहते हैं जहाँ पे ये काम नहीं कर सकते तो आप मुझे भी कॉल करके मुझसे भी ये काम करवा सकते हैं, और आप खुद करना चाहें तो आप खुद भी कर सकते हैं। जय महाकाली, जय माँ विंध्यवासिनी। आगे फिर मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आती हूँ। और अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगा करे फ्रेंड्स तो आप स्किप मत क्या करें, वीडियो को पूरा वॉच करें। और आप किसी को भी मेरी वीडियो शेयर कर सकते हैं। अगर किसी का काम ना बन रहा हो तो उसका काम बनेगा और आपको भी दुआ लगेगी और मेरे मेरे लिए भी अच्छा रहेगा। और फ्रेंड्स आज तो फ्रेंड्स फिर मैं आगे मिलती हूँ आपको नई वीडियो में। और आपका ये ये जो मैंने आपको वशीकरण का तरीका बताया बिल्कुल हंड्रेड परसेंट बिल्कुल ठीक है और आप इसे कर सकते हैं, डरने की कोई बात नहीं है। बिल्कुल इजी तरीके से आप कर सकते हैं इसे जो मैंने आपको बताया। Thank you.